इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 13 करेंगे प्रश्नावली 6.5 से। एक त्रिभुज ABC जिसका C कोण जो है वो समकोण है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम त्रिभुज बनाते हैं। तो ये त्रिभुज है ABC और ध्यान रखना C समकोण है तो इसको पहले ही C लिख दो, A और ये B हो गया है। अच्छा, अब इसमें जो CA भुजा है उस पर एक बिंदु है D और जो CB भुजा है उस पर एक बिंदु है E। तो हमें ये प्रूफ करना है। तो यहाँ पे हमारे पास देखो AE है तो A से E को हम ज्वाइन करेंगे और हमारे पास इसमें इसके बाद है DE है और हमारे पास यहाँ पे BD भी है, ठीक है ना। तो B से D को हमें ज्वाइन करना है और D से E को भी ज्वाइन कर लेते हैं। तो I am sure आपको ये फिगर समझ आ गया होगा। और यहाँ पे अब हम इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हम एक एक करके समकोण त्रिभुज लेना शुरू करते हैं क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे समकोण त्रिभुज हैं। तो सबसे पहले देखो त्रिभुज ACE में ACE, अब देखो त्रिभुज A B A C E कहाँ है, तो ये ACE ये वाला त्रिभुज है, ठीक है ना। तो इसमें हम क्या लेंगे, अब ये 90 है तो इसके सामने वाला ये कर्ण हो गया, तो ये हो जाएगा कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, या फिर ये कहो बाकी दो भुजाओं के वर्गों का योग। ये हो गया। अब इसके बाद हम दूसरा त्रिभुज लेंगे, ये वाला, यानी त्रिभुज DCB में, तो इसमें भी कर्ण इसमें ये होगा, ठीक है, 90 के सामने वाला, तो ये हो गया कर्ण का वर्ग यानी BD का वर्ग बराबर बाकी दो भुजाओं के वर्गों का योग, या फिर हम लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग भी कह सकते हैं। तो ये हो गया CB स्क्वायर। ये बात समझ आ गई, ओके। तो अभी हमने ये वाला लिया था, तो इसके हिसाब से आप देख सकते हैं कर्ण का वर्ग बराबर बाकी दो भुजाओं के वर्गों का योग, ठीक है ना। अब इसके बाद हम एक और ट्रायंगल लेंगे, ये वाला, तो ये जो ट्रायंगल है यहाँ पे ट्रायंगल डी सी ई में, तो यहाँ पर डी ई स्क्वायर, देखो ये 90 है, 90 के सामने वाला कर्ण होगा तो कर्ण का वर्ग बराबर बाकी दो भुजाओं के वर्गों का योग D C square plus C E square. और इसके बाद अब हम पूरा ये बड़ा वाला ट्रायंगल लेंगे, इसमें भी आप जानते हैं कि ये 90 डिग्री है तो ये कर्ण हो जाएगा। तो त्रिभुज ए सी बी में इसमें कर्ण का वर्ग यानी ए बी का वर्ग बराबर ए सी स्क्वायर प्लस और जो ये भुजा है सी बी स्क्वायर, ठीक है ना। तो कर्ण का वर्ग बराबर बाकी दो भुजाओं के वर्गों का योग। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अब हम यहाँ पर समीकरण एक और समीकरण दो को आपस में प्लस करेंगे। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आप देख सकते हो ये और ये अगर हम प्लस करेंगे तो हमें ये लेफ्ट वाला मिल जाएगा। तो हमेशा एक आंख अपनी रखो जो हमें प्रूव करना है उस पर, ये बात हमेशा ध्यान रखना, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा, देखो समीकरण एक और दो को प्लस करने पर, तो ये A E square plus B D square ये हो जाएगा A C square plus C E square plus D C square plus C B square, ठीक है ना। अच्छा, राइट हैंड साइड में अगर हम इसको और इसको एक साथ रखते हैं यानी A C square plus C B square और इन दोनों को एक साथ रखते हैं तो क्या होगा, C E square plus D C square. तो क्या होगा इससे, देखो यहाँ पे अगर मैं देखूं A C square plus B C square, यहाँ से देखो A C square plus B C square क्या है, ए बी स्क्वायर है, और ये देखो C E square plus D C square, वो आप यहाँ देखो तो ये किसके बराबर है, इसके बराबर है डी ई स्क्वायर। तो आ गया ना, ये जो है हमारा ये आ गया है, हेंस प्रूव्ड। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा, बहुत ही सिंपल था, लेकिन अगर आपको फिर भी नहीं समझ आया आप इसको दोबारा देखो, कोई पर्टिकुलर पार्ट में अगर आपको प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में पूछो और मैं पूरी कोशिश करूंगा आपकी क्वेश्चंस के आंसर देने की। चैनल को सब्सक्राइब करें और बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें, वहाँ पे आपको बाकी videos मिल जाएंगे। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर।